हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए practice set नंबर 13, जो कि Bihar daroga mains एग्जाम के लिए Platform vol 2 के बुक से चलाया जा रहा है। 1 से 12 तक ऑलरेडी सेट अपलोडेड है, अगर अभी तक आप नहीं देखे हैं तो जाके उसे देख लीजिए। ये हमारा रेगुलर सीरीज है और डेली मॉर्निंग में आप लोगों को ये practice set प्रोवाइड करवा दिया जाता है ताकि आप लोगों की तैयारी बेहतर ढंग से हो पाए। अगर अभी तक आप हमारे चैनल से नए जुड़े हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए तो आइए शुरू करते हैं अपने क्वेश्चन से। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस मतलब ओआईसी का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जेदा में स्थित है, जो कि कहाँ है, जेदा जो है वो सऊदी अरबिया में है। ठीक है, और ये जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस है ये उसका मुख्यालय जो है वो वहीं स्थित है। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस की जो स्थापना हुई थी वो हुआ था 1969 में। ठीक है, और अभी तत्कालीन इसके मेंबर कंट्री जो हैं वो टोटल 57 मेंबर कंट्री हैं इस Islamic of organisation of Islamic conference में। साथ ही साथ इस चीज को याद रखिएगा कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस है, इसकी जो आधिकारिक भाषा है वो तीन आधिकारिक भाषा है, एक तो है अरबी, दूसरा है अंग्रेजी और तीसरा है फ्रांसीसी। ठीक है, क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा question number second. Question number second कह रहा है कि भारत सदस्य नहीं है। तो देखिए अगर हम कॉमनवेल्थ ऑफ नेशनल की बात करते हैं तो इसका तो सदस्य है भारत। राष्ट्रमंडल की स्थापना हुई थी 1930 में और 1934 में भारत जो था वो राष्ट्रमंडल में शामिल हो गया था, तो इसका तो है ही। सार्क की अगर हम बात करते हैं मतलब South Asian Association for Regional Cooperation की बात करते हैं तो सार्क की स्थापना हुई थी कब, 1985 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, काठमांडू। भारत इसका सदस्य है। नाम की अगर नाम की बात हम लोग करते हैं जो कि क्या होता है, नॉन अलाइड मूवमेंट, इसकी स्थापना हुई थी 1961 में, भारत इसका भी सदस्य है। एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग संगठन का भारत जो है वो सदस्य नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, एक चीज और याद रखिएगा, ये जो एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग संगठन है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्कैप, इसका मुख्यालय जो है वो बैंकॉक में स्थित है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है हमारा question number third. Question number third कह रहा है कि ग्लिम्प्स ऑफ हिस्ट्री पुस्तक के रचयिता कौन है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru से एक बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक का नाम आप लोगों को याद होगा, डिस्कवरी ऑफ इंडिया। ठीक है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया के भी लेखक कौन है, जवाहरलाल नेहरू। अगर हम एस राधाकृष्णन की बात करें तो इनसे भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा कि इन्होंने फिलोसफी ऑफ इंडिया, ठीक है, क्या फिलोसफी ऑफ इंडिया, और साथ ही साथ एक और याद रखिएगा द हिंदू रिव्यू, द हिंदू रिव्यू, ये दोनों पुस्तक की रचना किसने किया था? एस राधा कृष्णन के द्वारा किया गया था। अगर हम बात अब्दुल कलाम आजाद की करते हैं तो अब्दुल कलाम आजाद से याद रखिएगा कि इन्होंने 1913 ईस्वी में अल ही, अल हिलाल पत्र का संपादन किया था। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number four. Question number four कह रहा है कि इसरो का पूर्ण रूप क्या है, मतलब आपसे इसरो का फुल फॉर्म पूछ रहा है। तो इसरो का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, और इसरो की स्थापना कब हुई थी? इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1969 को। इसरो से याद रखिएगा, इसरो का जो हेडक्वार्टर है वो है बेंगलुरु कर्नाटका में, और अभी जो इसके तत्कालीन चेयरमैन हैं उनका नाम है के सिवन। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five. Question number five कह रहा है कि विश्व खाद्य दिवस यानी वर्ल्ड फूड डे प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? तो विश्व खाद्य दिवस जो है वो प्रतिवर्ष 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। 16 अक्टूबर से एक चीज याद रखिएगा, 16 अक्टूबर को विश्व एलर्जी जागरूकता दिवस भी मनाया जाता है। और ये जो वर्ल्ड फूड डे है इसकी मनाने की घोषणा किसके द्वारा की गई थी? एफ ए ओ के द्वारा की गई थी। एफ ए ओ है क्या? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? रोम इटली में है। आपको एक चीज मैं बता दूं, जितना भी चीज जिसके जो फूड से रिलेटेड होगा सबका हेडक्वार्टर इटली रोम में ही है। ठीक है, आगे अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर ऑप्शंस की, तो 16 नवंबर की अगर हम बात करते हैं तो 16 नवंबर को क्या मनाया जाता है? सहनशीलता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। 16 दिसंबर की अगर हम बात करते हैं तो 16 दिसंबर को भारत में विजय दिवस मनाया जाता है, जो भारत 1971 में विजय हुआ था उसके उपलक्ष्य में 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number six. Question number six कह रहा है कि भारत ने सर्वप्रथम ओलंपिक का हॉकी खेलों में भाग किस वर्ष लिया था? तो भारत देखिए, भारत सर्वप्रथम भाग लिया था 1928 में। ठीक है, 1928 में एम्स्टर्डम ओलंपिक में भाग लिया था, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और यही 26 मई 1928 को, ये भी याद रखिएगा, 26 मई 1928 को ही भारत ने पहली बार हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था। और ये भी चीज याद रखिएगा कि भारत 1928 से लेकर 1956 तक लगातार हॉकी के ओलंपिक क्षेत्रों में स्वर्ण पदक जीतता आया है। ठीक है, ये तो हॉकी से पता ही होगा कि हमारा जो राष्ट्रीय खेल है वो भी हॉकी ही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार केवल साहित्य से संबंधित है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ज्ञानपीठ पुरस्कार। ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वो केवल साहित्य से संबंधित है और ये कब से देने जाना स्टार्ट किया गया है? 1965, 1965 से साहित्य के क्षेत्र में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है। अगर हम और ऑप्शन की बात कर लेते हैं तो जो हमारा पुलित्जर प्राइज है, ये पुलित्जर प्राइज 1917 से दिया जाता है और पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। ठीक है, अगर हम बात भारत रत्न की करते हैं तो भारत रत्न से आप लोग भली भांति परिचित होंगे कि ये 1954, 1954 से दिया जाता है और सिविल क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। ठीक है, और एक और ऑप्शन है मैग्सेसे पुरस्कार। ये जो मैग्सेसे पुरस्कार है इसको कब से दिया जा रहा है? ये जो मैग्सेसे पुरस्कार है ये 1958 से दिया जा रहा है और ये जो मैग्सेसे पुरस्कार है इसको क्या बोला जाता है? एशिया का नोबेल बोला जाता है रेमन मैग्सेसे को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Question number eight कह रहा है कि नोबेल पुरस्कार कब आरंभ किया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा उन्नीस सौ एक ईस्वी में, ठीक है। उन्नीस सौ एक ईस्वी से नोबेल पुरस्कार दिया जा रहा है। और नोबेल पुरस्कार जो है वो क्या, साहित्य, शांति, रसायन, भौतिक और चिकित्सा विज्ञान में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। फिर याद रखिएगा कि अगर पूछ दिया जाए कि नोबेल जो पुरस्कार है वो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में कब से दिया जा रहा है, तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया जा रहा है नाइनटीन सिक्सटी नाइन से, ठीक है। और जो भी नोबेल पुरस्कार है वो 10 दिसंबर को दिया जाता है एक मतलब फंक्शन ऑर्गेनाइज करके, कहाँ, स्टॉकहोम स्वीडन में, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा कि जो शांति का नोबेल पुरस्कार है वो स्वीडन में ना देके नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में दिया जाता है। तो ये सारे चीज याद रखिएगा, ठीक है। और अगर उन्नीस सौ एक की हम बात करते हैं कि जब उन्नीस सौ एक में नोबेल पुरस्कार प्रारंभ हुआ था तो सबसे पहले किसको मिला था? सबसे पहले रेड क्रॉस सोसाइटी को नोबेल पुरस्कार मिला था, ठीक है। उनके संस्थापक को, रेड क्रॉस के सोसाइटी के संस्थापक को मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine. Question number nine कह रहा है कि भारत में सूफी संप्रदाय का संस्थापक किसे माना जाता है? तो भारत में जो सूफी संप्रदाय के संस्थापक हैं वो माना जाता है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को। तो जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। और सबसे जो भारत में सबसे प्राचीन कहिए या सबसे लोकप्रिय संप्रदाय कहिए, ये चिश्ती संप्रदाय ही था, ठीक है, जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के, के द्वारा स्थापना किया गया था चिश्ती संप्रदाय का। कब? एक सौ ग्यारह सौ नब्बे, ग्यारह सौ इक्यानवे, बानवे के आसपास में अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के द्वारा चिश्ती संप्रदाय की स्थापना की गई थी, ठीक है। एक चीज इसमें अगर और ऑप्शंस की बात करते हैं तो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी से याद रखिएगा कि यह कुतुबुद्दीन ऐबक का आध्यात्मिक गुरु था, ठीक है। और एक चीज याद रखिएगा, जो कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार बनवाया है वो अपने नाम पे नहीं, यही ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पे बनवाया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten. Question number ten कह रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा नदीय द्वीप माजुली भारत के किस राज्य में स्थित है? तो माजुली किस राज्य में स्थित है? आसाम में स्थित है। और कौन से नदी पर? ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven. Question number eleven कह रहा है कि भारत में शहरी जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? तो दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार, देखिए ऐसा जो भी क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है तो ये दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार ही आपसे पूछा जाता है। तो जो दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार जो शहरी आबादी है वो इकतीस दशमलव एक छह प्रतिशत है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और ये भी याद रखिएगा कि सबसे बड़ा नगर कौन है? अगर हम कहें कि नगरीय आबादी जिसमें ज्यादा है, मतलब शहरी आबादी जिसमें ज्यादा है, वो है नगर मुंबई, ठीक है। क्लियर है? कुछ और चीजें भी याद रखिएगा कि जैसे साक्षरता दर अगर आपसे पूछ लिया जाए तो कितना था? Seventy four point zero four percent. आपसे पूछ लिया जाए कि भारत का आबादी विश्व के आबादी का कितना था तो सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट। तो ये सारे कुछ कुछ जनगणना से, जनगणना को आप लोग एक बार थ्रू आउट देख लीजिएगा। मैं एक वीडियो आप लोगों को दे दूंगा जनगणना पे, ताकि आप लोगों का जनगणना से सारा क्वेश्चन कवर हो जाए, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा question number twelve. Question number twelve कह रहा है कि इनमें से कौन परमाणु रिएक्टर है?
तो कैगा भी परमाणु रिएक्टर है, कुंडनकुलम भी है और तारापुर भी है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, उपयुक्त सभी। ठीक है, अगर हम बात कैगा की करते हैं तो कैगा परमाणु रिएक्टर है कर्नाटक में। कुंडनकुलम की बात करते हैं तो कुंडनकुलम परमाणु रिएक्टर है तमिलनाडु में। ठीक है, और तारापुर की अगर हम बात करते हैं तो यही जो तारापुर रिएक्टर महाराष्ट्र में है और ये जो तारापुर रिएक्टर है ये भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर है। और ये क्वेश्चन भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि ये कौन से देश के सहयोग से स्थापित किया गया था, तो तारापुर जो परमाणु रिएक्टर है वो यूएसए के सहयोग से स्थापित किया गया था और ये भारत का क्या है, प्रथम परमाणु रिएक्टर है। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है कि कर को प्रतिगामी तब कहा जाता है जब उसका भार, देखिए कर को प्रतिगामी तभी कहा जाएगा जब उसका भार जो है वो अमीरों की तुलना पे गरीबों पे ज्यादा पड़ने लगे, उस कर को हम लोग प्रतिगामी कर बोलते हैं। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अमीरों की तुलना में गरीब पर अधिक, बहुत अधिक पड़े उसी कर को प्रतिगामी कर कहा जाता है। भारत की अगर हम बात करते हैं तो भारत में कौन सा कर नीति है, अग्रगामी कर नीति है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है कि बिहार में सर्वप्रथम किस विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी? तो बिहार में सर्वप्रथम पटना विश्वविद्यालय की स्थापना हुई है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और कब हुआ है? 1917 में हुआ है। ठीक है, अगर भारत में पूछ लिया जाए तो भारत में सर्वप्रथम अठारह सौ सत्तावन में तीन जगह कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास में एक एक विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। कब? लॉर्ड कैनिंग के समयकाल में लॉर्ड कैनिंग के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि बिहार राज्य की औद्योगिक वित्त सहायता हेतु कौन सा वित्तीय संस्था है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा बिहार राज्य वित्त निगम संस्था है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में किया गया था। वही भारत मतलब बिहार राज्य की औद्योगिक वित्त सहायता हेतु वित्तीय संस्था के रूप में कार्य करती है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है कि अलमाटी बांध किस नदी पर है? तो अलमाटी बांध किस नदी पर है? कृष्णा नदी पर है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। कृष्णा नदी से एक चीज और याद रखिएगा कि इसी कृष्णा नदी पर एक ऊपरी कृष्णा प्रोजेक्ट भी है जो एग्जाम में पूछा जाता है। और एक जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो गोदावरी नदी से पूछा जाता है कि जायकवाड़ी परियोजना किस नदी पर है, तो ये गोदावरी नदी पर स्थित है, तो इसको भी याद रखिएगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि कॉडमम पहाड़ियां जिनकी सीमाओं पर स्थित हैं वो कौन है? तो कॉडम पहाड़ियां हैं वो जनरली केरल और तमिलनाडु सीमाओं पर स्थित हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केरल और तमिलनाडु। ठीक है, जो अन्नामलाई पर्वत है उसी के दक्षिण में कॉडम पहाड़ियां हैं केरल में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि किसका उपयोग मिट्टी की लवणता एवं क्षारीयता की समस्या का दीर्घकालीन हल है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जिप्सम। ठीक है, अम्लीयता को दूर करने के लिए एक चीज और याद रखिएगा कि अम्लीयता को दूर करने के लिए मिट्टी में चूना भी मिलाया जाता है, मृदा में चूना भी मिलाया जाता है। ठीक है, जिप्सम से याद रखिएगा कि सबसे ज्यादा जो जिप्सम है वो राजस्थान में पाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19।
क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा मतलब international date line, international date line किसको बोलते हैं? 180 डिग्री देशांतर को क्या बोला जाता है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा बोला जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय जो दिनांक रेखा है वो खींची जाती है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रशांत महासागर से होकर। ठीक है, देखिए जो अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा होता है वो आर्कटिक सागर, चुकी सागर, बेरिंग स्ट्रेट और प्रशांत महासागर से होकर गुजरती है। एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट इसे पूछा जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समांतर में क्या स्थित है, ठीक है, तो उसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा बेरिंग जल संधि। ठीक है, तो ये याद रखिएगा कि ये जो बेरिंग जल संधि है वो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समांतर स्थित है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty. Question number twenty कह रहा है कि निम्न राज्यों में से किसका क्षेत्रफल सबसे कम है। देखिए अगर हम ऐसे बात करते हैं, इस क्वेश्चन को अगर हम बिसाइड्स करके एक सेकंड की बात करते हैं अगर, तो आ, क्या होगा? अगर हम बात कर रहे हैं कि क्षेत्रफल की दृष्टि से, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे ज्यादा तो है राजस्थान, उसके बाद है मध्य प्रदेश, उसके बाद है महाराष्ट्र, उसके बाद है यूपी। लेकिन ये सब ऑप्शंस में नहीं है। इन ऑप्शंस की अगर हम बात करते हैं तो इन ऑप्शंस में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य हो जाएगा गुजरात, उसके बाद हो जाएगा कर्नाटक, ठीक है, और उसके बाद हो जाएगा आंध्र प्रदेश, और उसके बाद हो जाएगा तमिलनाडु। ठीक है, तो यहाँ सबसे कम पूछ रहा है तो तमिलनाडु जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty one. Question number twenty one कह रहा है कि पॉडजल क्या है। तो पॉडजल क्या है? कोनधारी वन प्रदेशों में पाए जाने वाली मिट्टी को हम लोग पॉडजल कहते हैं। ये याद रखने का सबसे अच्छा तरीका है कि पॉडोलॉजी क्या होता है, मृदा के अध्ययन को पॉडोलॉजी कहा जाता है। तो पॉडोजल क्या है? वो एक टाइप का मिट्टी है जो कोनधारी वन प्रदेशों में पाए जाने वाली होती है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty two. Question number twenty two कह रहा है कि पाक खाड़ी किनके किनके बीच है। तो पाक खाड़ी जो है वो मन्नार की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी के बीच में है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर हम पाक जल डमरू मध्य की बात करते हैं तो वो भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three. Question number twenty three कह रहा है कि बैरोमीटर जो रीडिंग है उसमें अचानक से गिरावट हो जाने से निम्नलिखित में से कौन सा एक मौसमी दशा अंगत होता है। तो बैरोमीटर के रीडिंग में अगर अचानक से गिरावट हो जाए तो क्या होता है? ये वो ये दर्शाता है कि तूफान, आंधी तूफान आने वाला है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तूफानी मौसम अंकित करता है। ठीक है, जैसे अगर बैरोमीटर का जो रीडिंग है वो जब धीरे धीरे ऊपर जाता है तो समझ लीजिएगा कि दिन साफ रहने की संभावना है, और जब धीरे धीरे नीचे आता है तो मतलब समझ लीजिए कि वर्षा होने की संभावना है, और जब एक बैग से नीचे आता है तेजी से अचानक से गिरावट हो जाती है तो मतलब आंधी तूफान आने वाला है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty four. Question number twenty four कह रहा है कि निम्नलिखित स्थलों स्मारकों पर विचार कीजिए। ठीक है, तो पावागढ़ पुरातत्वीय उद्यान की बात कर रहा है तो वो चंपानेर में है, बिल्कुल सही है। छत्रपति शिवाजी रेलवे स्टेशन भी मुंबई में है, सही है। मामल्लपुरम तमिलनाडु में है और सूर्य मंदिर कोणार्क में है, बिल्कुल सब सही अरेंज्ड है। ठीक है, यहाँ इससे चीज याद रखिएगा कि ये महाबलीपुरम होगा, यहाँ पे महाबलीपुरम तमिलनाडु में है। महाबलीपुरम से एक चीज याद रखिएगा कि ये महाबलीपुरम का जो रथ मंदिर था वो कौन बनवाया था, मतलब किसके शासनकाल उस समय संबंध है, नरसिंह बर्मन से है। ठीक है, क्लियर है? चलिए, और छत्रपति शिवाजी रेलवे स्टेशन से एक चीज याद रखिएगा कि छत्रपति शिवाजी रेलवे स्टेशन का पुराना नाम क्या था? विक्टोरिया रेलवे स्टेशन था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि कौन सा सही सुमेलित है, तो सब सही सुमेलित है, तो ऑप्शन नंबर डी मतलब एक दो तीन चार ये इसका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number twenty five. Question number twenty five कह रहा है कि भारतीय संविधान में इनमें से किसका सर्वाधिक, इनमें से किसका सर्वाधिक ऋणी है, मतलब कहां से सबसे ज्यादा कंस्टिट्यूएंट लिए गए हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, तो सबसे ज्यादा लिया गया है उन्नीस सौ पैंतीस का भारत शासन अधिनियम से। कभी कभी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है कि उन्नीस सौ पैंतीस के भारत शासन अधिनियम के बाद मतलब दूसरे नंबर पर कहां से लिया गया है, तो याद रखिएगा पहले नंबर पर सबसे ज्यादा लिया गया है उन्नीस सौ पैंतीस के भारत शासन अधिनियम से, दूसरे नंबर पर लिया गया है ब्रिटेन से, और उसके बाद तीसरे नंबर पर लिया गया है अमेरिका के संविधान से। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी उन्नीस सौ पैंतीस का भारत शासन अधिनियम। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number twenty seven. Question number twenty seven कह रहा है कि साफ्टा का पूर्ण रूप क्या है। देखिए अगर हम सॉरी ट्वेंटी सिक्स छूट गया, ट्वेंटी सिक्स मैं कर रहा हूँ। ट्वेंटी सिक्स क्या है? इसरो द्वारा स्थापित लिक्विड प्रोपोर्शनल सिस्टम, ठीक है, लिक्विड प्रोपल्सन सिस्टम सेंटर कहाँ स्थित है। देखिए इस क्वेश्चन में थोड़ा सा अगर मैं बात करूं, दो चीज है, एक है इसरो का बोला जाता है प्रोपल्सन कॉम्प्लेक्स, ठीक है, तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे प्रोपोर्शनल कॉम्प्लेक्स के बारे में। इसरो प्रोपोर्शनल कॉम्प्लेक्स जो है वो तमिलनाडु के महेंद्रगिरी में स्थित है, तो तब आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। लेकिन अगर हम लिक्विड प्रोपोर्शन सिस्टम सेंटर की बात करते हैं जो ये लिखा हुआ है, तो इस सेंटर का दो यूनिट है, ध्यान रखिएगा। ये जो liquid proportional ISRO system centre है इसका दो यूनिट है, एक तो है कहाँ, त्रिवेंद्रपुरम केरला में, और दूसरा है बेंगलुरु कर्नाटक में, ठीक है। और अगर प्रोपोर्शनल कॉम्प्लेक्स की बात करेगा तब हो जाएगा महेंद्रगिरी तमिलनाडु। क्लियर है? चलिए, और ये जो प्रोपोर्शनल कॉम्प्लेक्स है इसकी स्थापना कब हुई थी? दो हज़ार चौदह में। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty seven. Question number twenty seven कह रहा है कि साफ्टा का पूर्ण रूप क्या है। देखिए साफ्टा की अगर हम बात करते हैं तो साफ्टा का पूर्ण रूप होता है South Asian Free Trade Area. Clear है? है इसमें कोई नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए ये जो साफ्टा है ये एक जनरली एक एग्रीमेंट था, ठीक है, और ये एग्रीमेंट कब हुआ था? जब ट्वेल्थ बारहवां सार्क समिट दो हज़ार चार में हो रहा था, उसी समय ये एग्रीमेंट हुआ था जिसका नाम दिया गया था साफ्टा, मतलब South Asian Free Trade Area. Clear है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty eight. Question number twenty eight कह रहा है कि मैपल लीफ का देश किस नाम से के नाम से जाना जाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C Canada. Maple maple leaf की अगर बात करते हैं तो मैपल लीफ कार्ड का अब नया नाम कर दिया गया है, उसको बोल दिया गया है परमानेंट रेसिस्ट resident card, permanent resident card बोल दिया गया है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है कि गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर की रचना को भारत के अलावा किस देश का राष्ट्रगान स्वीकार किया गया है? तो ये जो सही आंसर है इसका है बांग्लादेश। रविन्द्रनाथ टैगोर एक ऐसे इंसान है जो दो देशों के राष्ट्रगान लिखे हैं, एक भारत एक बांग्लादेश। बांग्लादेश का क्या है? अमार सोनार बांग्ला। ठीक है, गुरुदेव किनको उपाधि कौन दिया था? ठीक है, गुरुदेव का इनको उपाधि किसके द्वारा दिया गया था? महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty. Question number thirty कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? मैकमोहन रेखा भारत और चीन सुमेलित है, रेडक्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान सुमेलित है, डुरंड रेखा पा, पाकिस्तान और अफगानिस्तान बिल्कुल सही है। लेकिन अगर हम एट डिग्री चैनल की बात करते हैं तो ये भारत और मालदीव ये गलत है, ये मालदीव और मिनिकॉय के बीच में है। ठीक है, आठ डिग्री चैनल है जो क्या है मालदीव और मिनिकॉय के बीच। नौ डिग्री चैनल की बात करते हैं तो ये लक्षद्वीप और मिनिकॉय के बीच, और अगर हम दस डिग्री चैनल की बात करते हैं तो ये छोटा अंडमान और कार निकोबार के मध्य है। देखिए आठ डिग्री मालदीव और मिनिकॉय, नौ डिग्री लक्षद्वीप और मिनिकॉय और दस डिग्री छोटा अंडमान और कार निकोबार के मध्य है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty one. Question number thirty one कह रहा है चार बहार बंदरगाह परियोजना भारत द्वारा किस देश में विकसित किया जा रहा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ईरान में यह विकसित किया जा रहा है और इस पे भारत सरकार ऑलमोस्ट पचास करोड़ डॉलर रुपए खर्च करने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty thirty two. Question number thirty two कह रहा है कि ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड संबंधित है। देखिए ये जो ऑपरेशन ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड है ये उन्नीस सौ सत्तासी में स्टार्ट किया गया था। ठीक है, ये उन्नीस सौ सत्तासी में स्टार्ट किया गया था। ये जनरली इसलिए प्रोवाइड स्टार्ट किया गया था कि जो स्कूल्स हैं, जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, उनमें कम से कम मिनिमम एजुकेशनल फैसिलिटीज प्रोवाइड करवाया जाए। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा प्रौढ़ शिक्षा से, मतलब ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसका एम ही था क्या, to supply bare minimum crucial facilities to all primary schools. Clear है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है कि भारतीय उपमहाद्वीप में बोली जाने वाली भाषाओं में बोलने वालों की सर्वाधिक संख्या के आधार पर हिंदी के बाद किसका नंबर आता है? तो अगर हम भारत की बात करते हैं तो हिंदी के बाद दूसरे नंबर पे आता है बांग्ला और तीसरे नंबर पे आएगा तेलुगु। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बांग्ला। लेकिन अगर आपसे कोई पूछ दे कि विश्व में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा क्या है तो वो क्या है? मंदारिन यानी चीन। ठीक है, चाइनीज इसको बोल सकते हैं आप। और इसके बाद कौन है? मंदारिन के बाद हो जाएगा अंग्रेजी, और तीसरे नंबर पे अगर हम बात करते हैं तब आएगा हिंदी। ठीक है, ये वर्ल्ड की अगर बात कर रहे हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है कि निम्नलिखित धार्मिक समुदायों में से कौन सा समुदाय कैबलब का अभ्यास करता था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा क्या? जैन धर्म।
क्योंकि जैन धर्म को ही, जैन धर्म में ही तो कैबलब को क्या बोला गया है, परम ज्ञान जिसको कहते हैं। परम ज्ञान, कैबलब की प्राप्ति मतलब परम ज्ञान की प्राप्ति। और जैन धर्म का मुख्य उद्देश्य भी यही था कि कैबलब प्राप्त करना मतलब परम ज्ञान प्राप्त करना, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जैन धर्म, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मदुरई, ठीक है। अब कहाँ है मदुरई? तमिलनाडु में, ठीक है। और ये जो मीनाक्षी मंदिर है वो क्या है, एक तरह से आप कह सकते हैं पार्वती का फॉर्म है, मतलब पार्वती जी का मंदिर है, ठीक है। मदुरई से याद रखिएगा कि मदुरई को उत्सवों का नगर कहा जाता था और ये मदुरई वही है जहां पांडव वंश की राजधानी थी। क्लियर है। चलिए तंजौर की अगर बात करते हैं तो तंजौर क्या था, ठीक है, तंजौर जो था वो चोल वंश का राजधानी था और यहाँ बृहदेश्वर मंदिर स्थित है, ठीक है। और महाबलीपुरम तो पता ही है, यहाँ रथ मंदिर है और इसका संबंध किससे है, नरसिंह वर्मन प्रथम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty six. Question number thirty six कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य या संघ क्षेत्र में जारवा जनजाति रहती है? तो जो जारवा जनजाति है वो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में रहती है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। भारत में लगभग लगभग 550 जनजातियां पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है भारतीय पंचांग का अंतिम माह कौन सा है? तो भारतीय पंचांग का जो अंतिम माह है वो है फागुन। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। अब प्रथम माह कौन हो जाएगा? प्रथम माह हो जाएगा चैत, ठीक है। और जो भारतीय पंचांग है वो किस पे है? शक संवत पर आधारित है। और शक संवत किसके द्वारा चलाया गया था? कनिष्क के द्वारा। तो ये सब चीज याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty eight. Question number thirty eight कह रहा है कि दिल्ली की राजगद्दी पर बैठने वाला पहला बिहार से जुड़ा शासक कौन था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A Sher Shah Suri, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty nine. Question number thirty nine कह रहा है एक साधारण आवर्धक आवर्धक ग्लास में निम्न में से कौन शामिल है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी छोटी फोकल लंबाई के उत्तल लेंस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty. Question number forty कह रहा है सभी एसिड के लिए आम तत्व हैं। तो सभी एसिड के लिए आम तत्व क्या है? हाइड्रोजन। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन क्या है? सभी अम्लों का एक अनिवार्य अंग है, ठीक है। और हाइड्रोजन से एक चीज और याद रखिएगा, ये आवर्त सारणी का क्या है? प्रथम तत्व है। हाइड्रोजन का खोज किसने किया था? हाइड्रोजन का खोज किए थे हेनरी कैवेंडिश ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty one. Question number forty one कह रहा है कि मनुष्य की अनुवांशिकी का पता लगाया जा सकता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा अफ्रीकी मूल से। मतलब अफ्रीकी मूल जो है वो मनुष्य का, मतलब ऐसा माना जाता है कि जो मनुष्य का जन्म है वो अफ्रीका महादेश में ही सर्वप्रथम हुआ था। क्लियर है? तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है कि ब्लैंक इलेक्ट्रॉनों की संख्या N2 में आबंध बनाने में भाग लेते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 6 इलेक्ट्रॉन। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, अगर हम रासायनिक बंधन की बात करते हैं तो रासायनिक बंधन मूलतः तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है वैद्युत संयोजक, जिसको कि हम लोग आयनिक बंधन भी कहते हैं। दूसरा होता है सहसंयोजक बंधन और तीसरा होता है उपसहसंयोजक बंधन। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है कि ब्लैंक धातु केवल विद्युत अपघटन द्वारा निकाला जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा एल्युमिनियम, यानी ऑप्शन नंबर सी। एल्युमिनियम को केवल विद्युत अपघटन के द्वारा निकाला जा सकता है। देखिए एल्युमिनियम का जो निष्कर्षण मतलब इसका जो ओर है जिसको हम लोग एस बोलते हैं बॉक्साइट, तो बॉक्साइट से जो निकाला जाता है वो सिर्फ और सिर्फ विद्युत अपघटन विधि के द्वारा निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि कवक कोशिका भित्ति कड़ी जटिल संकरा से बनी होती है जिसे क्या कहते हैं? तो इसको क्या कहते हैं? काइटिन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। कवक से याद रखिएगा कि कवकों के अध्ययन को क्या बोला जाता है? माइकोलॉजी। एक और क्वेश्चन कवक से बहुत बार पूछा गया है कि कवक में जो संचित भोजन होता है वो किस फॉर्म में होता है, किस रूप में होता है? तो कवक में जो संचित भोजन होता है वो ग्लाइकोजेन के फॉर्म में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है कि आधुनिक आवर्त सारणी में समान वर्ग के तत्वों में सामान्य होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संयोजी इलेक्ट्रॉन, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो होगा वो क्या होगा, सामान्य होगा। ठीक है, देखिए जनरली क्या होता है कि दो होते हैं, एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन जिसको संयोजी इलेक्ट्रॉन बोलते हैं और एक होता है कोर इलेक्ट्रॉन। वैलेंस इलेक्ट्रॉन को छोड़ दीजिएगा, जैसे कि आज फॉर एग्जांपल अगर हम Na ले लेते हैं तो Na का जो एटॉमिक नंबर होगा वो 11 होगा। इसको अगर हम 281 लिख सकते हैं तो ये जो 1 होगा ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो जाएगा और ये जो 10 होगा मतलब 2 प्लस 8 ये कहलाएगा कोर इलेक्ट्रॉन। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है कि कौन सा धातु ऑक्साइड एक उभयकर्मी ऑक्साइड है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा एल्युमिनियम, यानी option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है आवर्त तालिका में किसी तत्व के गुणधर्म ब्लैंक पर निर्भर करते हैं। तो ये आवर्त तालिका में परमाणु संख्या पर निर्भर करेगा, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है रॉड और कोन पाए जाते हैं। तो रॉड और कोन जो होता है वो आंख में पाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए जो हमारा आंख का रेटिना होता है वो जनरली दो प्रकार की प्रकाश संवेदनशील कोशिकाओं से बना होता है और उसी को बोला जाता है कोन्स और रोड्स। ठीक है, देखिए ये जो कोन्स और रोड्स होते हैं, मतलब इसको हिंदी में बोले तो शंकु और छड़ बोला जाता है, तो ये संवेदनशील कोशिकाएं हैं जिसमें शंकु के कोशिकाएं रंगों के अनुरूप प्रतिक्रिया करती है और इन्हीं से हमें रंगों का आभास होता है, और जो छड़ कोशिकाएं होती है ये प्रकाश की तीव्रता के अनुरूप प्रतिक्रिया करती है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने सुझाव दिया था कि तत्वों के प्रतीकों का निर्माण तत्व के नाम के या एक या दो अक्षरों से किया जा सकता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बर्जीलियस के द्वारा दिया गया था। ठीक है, अब प्रोटीन शब्द का भी सर्वप्रथम प्रयोग कौन किए थे? यही बर्जीलियस के द्वारा ही किया गया था। अगर हम लेवोसियर की बात करते हैं तो इनको आधुनिक विज्ञान का जन्मदाता माना जाता है। अगर हम जॉन डाल्टन की बात करते हैं तो जॉन डाल्टन ने सर्वप्रथम परमाणु संरचना पर सिद्धांत दिया था। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है ब्लैंक ऊर्जा में दो प्रकारों की ऊर्जा होती है। तो यांत्रिक ऊर्जा जो मैकेनिकल एनर्जी होती है उसमें दो प्रकारों की ऊर्जा पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, मंदन ब्लैंक। तो मंदन क्या है? एक ऋणात्मक मतलब निगेटिव एक्सेलरेशन का फॉर्म है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ऋणात्मक त्वरण। देखिए त्वरण की अगर हम बात करते हैं तो ये आप लोगों के भी पता होगा कि वस्तु के वेग की वेग परिवर्तन की दर को उस वस्तु का त्वरण कहते हैं। और अगर समय के साथ वस्तु का वेग बढ़ता है तो उस त्वरण को हम लोग क्या बोलते हैं? पॉजिटिव एक्सेलरेशन मतलब धनात्मक त्वरण। और अगर समय के साथ वस्तु का वेग घट जाता है तो उसी को हम लोग ऋणात्मक त्वरण या निगेटिव एक्सेलरेशन बोलते हैं। तो मंदन जो है वो क्या है? एक ऋणात्मक त्वरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है कि संतृप्त हाइड्रोकार्बन ब्लैंक कहा जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अल्केन कहा जाता है। देखिए संतृप्त हाइड्रोकार्बन श्रेणी की अगर हम बात करते हैं तो आप लोग एक सूत्र पढ़े होंगे फार्मूला कि C N H two N plus two, ठीक है। तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन के श्रेणी सदस्य जो होते हैं वो समान इसी सूत्र से दर्शाए जाते हैं। जहां पे एन क्या है, यहाँ पे एन है कार्बन की संख्या, ठीक है। जनरली जैसे कि हम लोग क्या बोलते हैं, methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, ये सारा क्या है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53। आशा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। देखिए आप लोग पूरा वीडियो देखते हैं, व्यूज इतना ज़्यादा रहता है और लाइक इतना कम रहता है। आप लोग को अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए, अगर वीडियो नहीं पसंद आ रहा है कोई बात नहीं है, आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। मैं आप लोगों को ये भी कह रहा हूं कि अगर आप लोगों को लग रहा है कि नहीं वीडियो मेरा अच्छा है तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। अगर आप लोगों को लग रहा है कि इस वीडियो से मुझे कुछ भी सीखने के लिए नहीं मिल रहा है तो, लेकिन अगर आप लोगों को लग रहा है कि वीडियो से हमें कुछ सीखने के लिए मिल रहा है तो आप एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। आप लोगों के लिए इतना मेहनत किया जा रहा है, आप एक लाइक तो एटलीस्ट कर ही सकते हैं। और वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा कि हाँ ये वीडियो आप लोगों को कैसा लग रहा है, ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल है या नहीं है। जब तक आप कमेंट नहीं कीजिएगा जब तक मुझे पता कैसा चलेगा कि हाँ मेरा जो इत-, मेरे द्वारा जो इतना मेहनत किया जा रहा है वो आप लोगों के लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल है। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि अम्लीयता के आधार पर कौन सा सही है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, निष्प्रभावीकरण दर्शाता है। ठीक है, अम्लीयता लाल लिटमस को नीला कर देता है, ये तो गलत ही है। क्यों? क्योंकि अम्ल, अम्ल जो होता है वो नीले लिटमस, लिटमस पत्र को और मिथाइल ऑरेंज को लाल करता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54।
क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि कौन सी जीवन प्रक्रिया रासायनिक ऊर्जा को उष्म ऊर्जा में बदल देती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा श्वसन जीवन प्रक्रिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है ब्लैंक की एसआई इकाई यूनिट इकाई न्यूटन है। तो देखिए वजन मतलब वेट की अगर हम बात करते हैं, वेट का भी एसआई यूनिट होएगा न्यूटन और फोर्स का भी एसआई यूनिट हो जाएगा न्यूटन। तो यहाँ वेट मतलब वजन और बल हो जाएगा इसका सही आंसर, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात यहीं पर त्वरण की कर लेते हैं तो त्वरण का एसआई यूनिट क्या होता है? मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अगर हम संवेग की बात कर लेते हैं तो होता है न्यूटन सेकंड, और अगर द्रव्यमान की बात करते हैं तो होता है किलोग्राम। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है कि निम्न में से कौन सी भौतिक मात्रा किए गए कार्य की गति को मापता है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शक्ति जो होता है वो कार्य की गति को मापता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है कि एप्स में शामिल है। एप्स देखिए, एप्स का मतलब ही होता है जो क्लास एप्स जो होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? पक्षी वर्ग बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है कि मनुष्य जाति के एक पुरुष को उसके एक्स शुक्राणु शुक्राणु उसके या उसकी से किससे प्राप्त होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उसके माता से प्राप्त होता है। मनुष्यों में अगर हम कुल गुणसूत्रों की संख्या करते हैं तो वो 23 जोड़ी होता है, मतलब 46 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि नीचे दिए गए वर्गीकरण में से कौन सा परमाणु द्रव्यमानों के आधार पर था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, Dobereiner, Newlands और मेंडलीव। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कि निम्न में से किस ऊतक में कठोर कोशिका भित्ति पाई जाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा स्केलेनकाइमा, यानी ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, स्केलेनकाइमा की जो भित्ति होती है वो लिग्निन के जमाव के कारण ही मोटी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है कि अधातुओं में से कौन सी चमकदार होती है? तो आयोडीन जो होता है वो चमकदार होता है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर हम आयोडीन की बात करते हैं तो ये मानव शरीर में जो आयोडीन होता है वो थायराइड ग्रंथि में थायरोक्सिन नामक कार्बनिक यौगिक के रूप में पाया जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है विखंडन कितने प्रकार के होते हैं? तो जनरली जो विखंडन होता है वो मेनली दो प्रकार का होता है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है कि प्रकाश सबसे अधिक गति से किसमें यात्रा करता है? तो प्रकाश सबसे अधिक गति से वैक्यूम में यात्रा करता है, तो निर्वात इसका जो होगा वो सही आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, देखिए अगर हम बात करते हैं प्रकाश की, तो प्रकाश का जो वेग होता है वो मेनली अपवर्तनांक पर निर्भर करता है, मतलब जिस माध्यम का अपवर्तनांक जितना अधिक होगा उसकी प्रकाश की चाल उतना ही कम होगा, मतलब ये दूसरे के क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। ठीक है, अब प्रकाश की वेग की गणना सबसे पहले किसने की थी? तो रोमर ने किया था। ये भी याद रखिएगा कि प्रकाश की वेग की गणना सबसे पहले रोमर ने की थी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64।
क्वेश्चन नंबर 64 कह रहा है कि डाल्टन की पद्धति के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, तो उनका एक ही कथन था कि परमाणु परमाणु पदार्थों के अविभाज्य कण है, तो ये जो था वो सही था। देखिए, लेकिन मतलब पूरी 19वीं सदी तो यही माना गया था कि परमाणु क्या है, अविभाज्य है, लेकिन फिर 19वीं सदी के आखिरी दशक में वैज्ञानिकों ने प्रमाणित कर दिया था कि परमाणु क्या है, विभाज्य है, और परमाणु की एक निश्चित आंतरिक संरचना भी होती है। ठीक है, और ये जो जॉन डाल्टन का सिद्धांत आया था 1803 ईस्वी में, उसी में उन्होंने कहा था कि पर कि परमाणु क्या है, अविभाज्य है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, कह रहा है कैल्शियम का परमाणु द्रव्यमान कितना है? तो कैल्शियम का परमाणु द्रव्यमान कितना हो जाएगा, 40। और कैल्शियम जिसको हम लोग सी ए से डिनोट करते हैं और इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, 20। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस सिद्धांत के अनुसार कोई रॉकेट अंतरिक्ष में कार्य करता है? तो रॉकेट अंतरिक्ष में क्या करता है, संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए, रॉकेट से जितना अत्यधिक वेग से जो गैस पीछे की ओर निकलती है वही रॉकेट को ऊपर उठने के लिए जो उसको इसेंशियल संवेग होता है, मतलब आवश्यक संवेग जो होता है वो प्रोवाइड करवाता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67। क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा है कि मानव के अनिषेचित अंडे में होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक एक्स क्रोमोसोम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68, कह रहा है हड़प्पा सभ्यता संबंधित है, तो हड़प्पा सभ्यता क्या है, कांस्य युगीन सभ्यता है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। हड़प्पा से याद रखिएगा, हड़प्पा का जो समयकाल था वो 2350 बीसी से लेकर 1750 बीसी तक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69, जैन परंपरा के अनुसार पहले तीर्थंकर कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ऋषभ देव थे। ठीक है, और इन्हीं को जैन धर्म का संस्थापक माना गया। टोटल 24 तीर्थंकर हुए थे, जिनमें ऋषभ देव का जो तीर्थंकर थे वो पहले थे। इनका प्रतीक चिन्ह क्या था, सांड, जिसको बैल बोला जाता है। और सबसे जो चौबीसवां यानी अंतिम तीर्थंकर जो हुए थे वो कौन थे, महावीर थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है कि महाबोधि मंदिर या महान जागृति मंदिर एक बौद्ध मंदिर है जो कहाँ स्थित है? तो ये बिहार के बोधगया में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और इसको क्या यूनेस्को ने भी विश्व धरोहर सूची में शामिल कर रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, हर्षवर्धन की मृत्यु कब हुई? तो हर्षवर्धन की मृत्यु हुई थी छह सौ सैंतालीस ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और यही हर्षवर्धन को उत्तर भारत का प्राचीन भारत में अंतिम महान शासक माना जाता था। ठीक है, हर्षवर्धन से एक चीज याद रखिएगा कि हर्षवर्धन ने थानेश्वर के जगह पर कन्नौज को अपनी राजधानी बनाई थी और यह हर्षवर्धन जो था वो 606 ईस्वी में थानेश्वर की गद्दी पर बैठा था। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72, महमूद गजनवी के साथ भारत आने वाले प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था? तो अलबरूनी था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अलबरूनी का एक बुक भी याद रखिएगा, किताब उल हिंद। ठीक है, और इस किताब उल हिंद को ग्यारहवीं सदी का भारत का दर्पण भी कहा जाता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 73, गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? तो गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक। और कब? 1206 ईस्वी में गुलाम वंश की स्थापना इन्होंने किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74। 74 कह रहा है कि बाबर ने तुझके बाबरी किस भाषा में लिखा था? तो बाबर जो बाबर जो था वो तुझके भाषा तुर्की भाषा में लिखा था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और फिर आपको याद होगा एक नाम अब्दुल रहीम खान खाना, ये जो अब्दुल रहीम खान खाना थे ये फिर ये जो तुर्के बाबरी जो बुक था इसका फारसी भाषा में अनुवाद करवा दिया था बाबरनामा नाम से। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है कि पलासी का युद्ध मैदान कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा पश्चिम बंगाल, यानी ऑप्शन नंबर डी। और किस नदी के किनारे? भागीरथी नदी के किनारे ही पलासी का युद्ध हुआ था। और कब? सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। कौन से? रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में अंग्रेज सेना थी और बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला के सेना के बीच में हुआ था। ठीक है, और यही पलासी की जो लड़ाई थी, यही युद्ध से अंग्रेजों का भारत में विजय अभियान प्रारंभ हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष निर्वाचित होने वाले प्रथम यूरोपीय कौन थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है जॉर्ज जूले, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, जॉर्ज यूले। ठीक है, और ये कब, यानी कांग्रेस का जो अठारह सौ अट्ठासी का अधिवेशन हुआ था कहाँ? इलाहाबाद में, उसकी अध्यक्षता किए थे ये। ठीक है, देखिए अठारह सौ पचासी में स्टार्ट हुआ था एओ ह्यूम के द्वारा। ठीक है, और उसके बाद अठारह सौ हाँ अठारह सौ अट्ठासी में ही इलाहाबाद अधिवेशन में इनकी अध्यक्षता किए थे ये। देखिए आपको याद रखने के लिए कि याद रखिएगा बकमई बकनई, ठीक है, बकमई बकनई, ठीक है, ये पहले चार हैं, पहले आठ के याद करने के आपको फार्मूला है, मतलब समझ लीजिए तो एक तरह से ट्रिक जिसको आप कह सकते हैं। बकमई बकनई है, सबसे पहले उन्नीस सौ पचासी वाला ब क म ई, ठीक है, और फिर बकनई, ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है कि किसे भारतीय बिस्मार्क के रूप में जाना जाता है। देखिए अगर हम बिस्मार्क की बात करते हैं तो ये कौन है? इनको जर्मनी के एकीकरण का जनक माना जाता है बिस्मार्क का। तो इसी तरह से जैसे बिस्मार्क ने जर्मनी का एकीकरण किया था, उसी तरह से भारत का जो एकीकरण किए थे वो वल्लभ भाई पटेल थे। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Vallabh Bhai Patel. ठीक है, जब आपको एक याद होगा बारदोली सत्याग्रह, बारदोली सत्याग्रह की सफलता से खुश होकर जो बारदोली की महिलाएं थीं उन्हीं के तरफ से गांधी जी के द्वारा वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि प्रदान किया गया था। ठीक है, वल्लभ भाई पटेल को हम लौह पुरुष के भी नाम से जानते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है कि महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ किस वर्ष किया गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है जय वो उन्नीस सौ बयालीस, यानी ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, और महात्मा गांधी ने 8 अगस्त 1942 को बॉम्बे के ग्वालियर टैंक से भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ किया था और उसी दिन उन्होंने नारा दिया था करो या मरो। और फिर 9 अगस्त 1942 को ऑपरेशन जीरो आवर के तहत महात्मा गांधी समेत भारत के बहुत महत्वपूर्ण नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79।
क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है कि हिंद स्वराज नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Mahatma Gandhi के द्वारा लिखा गया था। जब महात्मा गांधी इंग्लैंड से अफ्रीका जाने के क्रम में जब जो जहाज यात्रा कर रहे थे उसी समय एक हिंद स्वराज, ये बहुत छोटी पुस्तक है, वो उन्होंने हिंद स्वराज की रचना किए थे। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है कि इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इंदिरा गांधी जो परमाणु अनुसंधान केंद्र है ये कलपक्कम तमिलनाडु में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। और ये इसको लगाया कब गया था? उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी। क्लियर है? चलिए तो आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लग रहा है। कोई और भी कुछ क्यूरीज होगी तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching.